दोस्तों, ओमवीर ने जब से होश संभाला था, थोड़ा सा सोचने लायक, थोड़ा सा बड़ा हुआ था, उसकी उम्र अभी महज छह सात साल थी। वो चीजों को बच्चा भले था लेकिन चीजों को बहुत अच्छी तरीके से समझता था। उसे ऐसा लग रहा था, एक दिन वो मंदिर जाता है और ऊपर वाले से कहता है कि ऊपर वाले, मुझे ऐसा लगता है कि पूरी दुनिया की जो परेशानी है, पूरी दुनिया का जो दुख है, पूरी दुनिया का जो गम है, आपने मेरी ही झोली में डाल रखा है। दरअसल ओमवीर जब होश संभालता है और बड़ा होता है तो जिसके यहां वो एक चाय की दुकान पर रहने वाले व्यक्ति के यहां गिलास धुलने का काम करता था और वही चाय की दुकान वाला व्यक्ति उस ओमवीर को खाने पीने की सारी व्यवस्था करता था और उसी के यहां जब वो चाय की दुकान वाला अपने घर पर चला जाता था तो ओमवीर वही चाय की दुकान में एक छप्पर रखा था, छप्पर के नीचे एक तखत रखा था, उसी तखत पे वो बेचारा अपना पूरा बचपना कब गुजार देता है उसे पता नहीं चलता है। अब जब ओमवीर की उम्र पंद्रह सोलह साल की हो जाती है दोस्तों, तो ओमवीर एक व्यक्ति को रोज देखता था कि वो पढ़ने लिखने जाता है और उसकी चाय की दुकान पर चाय पीने आता है। उस व्यक्ति से एक दिन वो पूछता है कि भैया, अगर मैं पढ़ना चाहूं तो मेरी उम्र पंद्रह सोलह साल हो चुकी है, क्या मैं नहीं पढ़ सकता हूं? तो वो व्यक्ति ओमवीर से कहता है कि भाई साहब, पढ़ने लिखने की कोई उम्र नहीं होती है, जब जागो तभी सवेरा, आप पढ़ना लिखना स्टार्ट कर दो। अब ओमवीर अपने उस चाय की दुकान के मालिक से कहता है कि मालिक, मुझे दिन में एक दो घंटे जो है वो पढ़ने का टाइम दे दिया करो और मैं अपनी पढ़ाई कर लिया करूं। तो वो कहता है कि क्या तुम्हें कलेक्टर बनना है, डी एम बनोगे क्या तुम? तो ओमवीर कुछ नहीं बोलता है, लेकिन अब उसको पढ़ने की ललक, उसके अंदर पढ़ने की जिज्ञासा जग चुकी थी दोस्तों। फिर वो क्या करता है, जब मालिक शाम को सात आठ बजे दुकान बंद करके चला जाता था तो जो उसे दो चार पांच दस रुपए देकर जाता था, उसमें से ओमवीर एक दो रुपए की मोमबत्ती खरीद कर लाता था और उसे उसी तख्ते पर लगाकर अपनी पढ़ाई शुरू करता था। लेकिन जब वो काफी रात तक, काफी देर तक पढ़ता था तो अगले दिन सुबह दुकान नहीं खोल पाता था और उसका मालिक उसे काफी पीटता था। अब उसी दुकान पर एक व्यक्ति और आता है जो एक बैंक में बाकायदा एक अधिकारी के तौर पर पोस्ट था, जिसका नाम होता है विकास। और विकास की पत्नी गीता दोनों ही एक ही बैंक में अधिकारी के पद पर उसी चाय की दुकान के, के कुछ दूर पर ही स्थित एक बैंक में दोनों कार्यरत थे और दोपहर के टाइम वो चाय की दुकान पर चाय पीने चले आया करते थे।
अब जब वो ओमवीर से चाय पाते थे तो ओमवीर का व्यवहार बहुत अच्छा था। अब ओमवीर एक दिन इस बैंक के अधिकारी दीपक से कहता है कि भैया मुझे पढ़ाई करनी है। तो वो कहता है कि भाई ऐसे पढ़ाई तुम थोड़ी कर पाओगे, तुम्हें पढ़ाई करने के लिए समय चाहिए होता है और तुम ऐसे पढ़ाई नहीं कर सकते हो चाय की दुकान पर, तुम कोई दूसरा नौकरी कर लो जिसमें तुम्हें पढ़ाई का मौका मिले। अब चूंकि वो छोटा था, पंद्रह सोलह साल की उम्र, अब बेचारा ओमवीर क्या करता। एक दिन दीपक उससे कहता है कि क्या तुम मेरे यहां नौकरी करोगे? तब ओमवीर हाँ में सर हिलाता है, कहता है कि क्यों नहीं साहब, मैं आपके यहां नौकरी कर लूंगा। और अगले ही दिन दीपक ओमवीर को अपने साथ लेकर अपने घर पर चला जाता है और उसके बाद वो बताता है कि तुम्हें सिर्फ साफ सफाई करनी है, दिन में इधर उधर करना है, थोड़ा अपना गार्डन वार्डन साफ करना है और उसके बाद तुम दिन में पढ़ाई करना अपना जारी रख सकते हो। भी बहुत खुशी होता है कि चलो उसे कम से कम पढ़ाई का मौका तो मिल जाएगा। अब उसे दिन भर लोगों को चाय तो कस्टमर को, ग्राहक को नहीं पकड़ानी पड़ेगी। ओमवीर का दिन अब बहुत अच्छी तरीके से गुजरने लगता है। अब ओमवीर एक तख्ते से एक कमरे में आ चुका था, एक बेड पर। उसके लिए बैंक के अधिकारी ने यानी कि दीपक ने बहुत अच्छी व्यवस्था कर रखी थी खाने पीने, सोने और रहने की। अब ओमवीर धीरे धीरे अपनी जिंदगी गुजारने लगता है। करीब चार पांच महीने का वक्त गुजर जाता है तो वो देखता है कि दीपक की पत्नी गीता उससे बहुत जलन करती है। वो जब भी छुट्टी पर रहती हैं, चाहे वो रविवार हो चाहे बैंक की छुट्टी हो, तो उसे पढ़ने नहीं देती हैं। अब एक दिन वो पढ़ ही रहा था, सारे काम अपने निपटाकर जैसे ही किताब खोलकर बैठता है वैसे ही गीता आ जाती है और कहती है कि क्या तुम्हें यहां पर हमने नौकरी पर इसलिए रखा है कि तुम पढ़ाई करोगे, तुम कलेक्टर बनोगे। ओमवीर झेप जाता है और गीता से कहता है कि मैडम आप कहना क्या चाहती हो। अब तक गीता एक हाथ बिना सोचे समझे खींचकर ओमवीर को मार देती है। मारने के बाद ओमवीर को बहुत दुख होता है और फिर गीता ओमवीर से बोलती है, बदतमीज कहीं के, भिखारी नौकर, तुम मुझसे जबान लड़ाओगे, कल तक तुम चाय की दुकान पर चाय बेच रहे थे। ओमवीर को ये बातें बहुत बुरी लगती हैं, लेकिन बेचारे के पास न मां थे ना ही पिता थी, बचपन से ही ओमवीर अनाथ था। अब ओमवीर और दीपक की पत्नी गीता दोनों में जलन होने लगती है, दोनों में ईर्ष्या का माहौल बन जाता है। गाहे बगाहे जब भी गीता छुट्टी पर रहती थी तब दीपक को परेशान ही करती रहती थी। शायद वो जिस दिन छुट्टी पर होती थी उसका सबसे पहला और सबसे बड़ा काम यही होता था कि चाहे जैसे भी ओमवीर को पढ़ने नहीं देना है। लेकिन दोस्तों, यही ओमवीर आगे चलकर एक सफल इंसान बनता है, एक सफल अधिकारी बनता है। आखिर कैसे? दोस्तों, बहुत ही मार्मिक कहानी है, बहुत ही पारिवारिक और बहुत ही प्रेरणादायक कहानी है। कहानी में आगे बढ़ने से पहले आपसे मेरा बस वही छोटा सा विनम्र अनुरोध है कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन की बटन को भी प्रेस कर लेना, ताकि जब भी मैं ऐसी आपके दिल को छू लेने वाली प्रेरणादायक कहानियां इस चैनल पर अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, जिन लोगों का कमेंट हमारी कहानी पर सपोर्ट के रूप में आता है उनका नाम हम कहानी में जरूर लेते हैं। तो इस कहानी पर आप अपना कमेंट और अपना प्यार और सपोर्ट जरूर दे दीजिएगा, ताकि मैं अगली कहानी में आपका नाम जरूर ले पाऊं। अब एक दिन क्या होता है, संडे का दिन होता है। दीपक और गीता दोनों बैंक की छुट्टी थी। दोनों अपना घर के सामने बने पार्क में छोटे से लॉन में बैठकर चाय पी रहे थे। अचानक देखते हैं कि अब ओमवीर ने सारा काम कर लिया है, वो किताब लेकर पढ़ रहा है। अचानक गीता चाय पीते पीते उठती है, फिर वही शब्द यूज करती है कि तुम पढ़ाई पर ही ध्यान दे रहे हो, साहब चाय पी रहे हैं, घास पार्क में कितनी बड़ी बड़ी हो गई, इसे काट नहीं सकते हो। तो ओमवीर बोलता है कि ठीक है मैडम, अभी काट देता हूं, अभी कुछ देर में कर देता हूं। ओमवीर से कहती अभी कर देता हूं नहीं, अभी तुरंत कर दो। अब ओमवीर जैसे ही कुछ बोलने वाला होता है, फिर तपाक से एक हाथ उसके गाल पर गीता मार देती है। और दीपक की भी इसमें सह थी, दीपक भी अपनी पत्नी गीता को कुछ नहीं बोलता है। लेकिन जब दीपक और गीता अपने घर में जाते हैं दोस्तों, तब दीपक गीता से पूछता है तो वो कहती है कि ये बहुत ही निहायत बदतमीज किस्म का आदमी है और इसके अंदर तमीज बिल्कुल नहीं है, तुम पता नहीं कहां से रोड पे चलते अनाथ भिखारी को पकड़ लाए हो। ये बातें जब ओमवीर अपने कानों से सुनता है तो उसे बहुत ज्यादा दुख होता है, बहुत दुखी होता है और उस दिन वो खाना नहीं खाता, बेचारा रोते रोते सो जाता है। अब ऐसा लग रहा था कि जैसे गीता जब भी छुट्टी पे हो तो वो कोई दिमाग लगा रही हो, कोई उपाय लगा रही हो कि दीपक को कुछ ऐसे करना है कि ये ओमवीर दीपक के नजर में बुरा बन जाए और इसे नौकरी से निकाल दिया जाए।
अचानक एक दिन वो काम करके पढ़ता हुआ अपने कमरे में सो जाता है और दीपक अपने वॉशरूम में नहाने चला जाता है। नहाने के दौरान वो फोन अपना बाहर ही छोड़कर जाता है और फिर गीता देखती है कि दीपक का फोन यानी कि उसके पति का फोन घर के बाहर ही छूटा है और वो सीधा उसे लेकर ओमवीर के कमरे में जाती है और वहीं पर एक बैग रखा था ओमवीर का, जिसमें वो अपना छोटा मोटा सामान, कपड़े वगैरह, कुछ खाने पीने के सामान रखा था। उसमें उसी थैले में उस मोबाइल को दीपक के डाल देती है। अब उसके बाद वापस आ जाती है और उसके बाद दीपक जैसे ही वॉशरूम से निकलता है, अपना कपड़ा वपड़ा पहनता है और फिर अपनी पत्नी गीता से कहता है, गीता आज शाम को तो हमारा कहीं होटल पे घूमने चलने का प्लान है। तो गीता कहती है हाँ चलते हैं। फिर दीपक अपना मोबाइल ढूंढने लगता है, लेकिन काफी ढूंढने के बाद मोबाइल नहीं मिलता। अब दीपक ओमवीर को बुलाता है, ओमवीर भी आता है। ओमवीर से पूछता है दीपक कि क्या तुमने मेरा मोबाइल लिया था? ओमवीर कहता है कि साहब मैं तो काफी देर से सो रहा था, मैं आपका मोबाइल क्या करूंगा, वो तो बड़ा महंगा मोबाइल है, मुझे तो चलाना भी नहीं आता साहब। जैसे ही ओमवीर के मुंह से बात निकलती है, वैसे ही दीपक की पत्नी गीता बोलती है कि ये झूठ बोल रहा है, इसको मैंने अभी इसके हाथों में आपका मोबाइल लेकर चलाना देखा था और मैं ये सोच रही थी शायद आप नहाने गए होंगे तो इसको मोबाइल पकड़ा दिए होंगे। दीपक कहता अच्छा तुम्हें पूरी तरीके से देखा था, सही देखा था कि मेरा ही मोबाइल था? तब गीता कहती है हाँ मैंने पूरे होशो हवास में देखा था कि वो मोबाइल आपका ही था। अब दीपक को शक हो जाता है ओमवीर के ऊपर और ओमवीर का वो अपने पत्नी से कहता है कि इसकी सही से तलाशी लो। दीपक की पत्नी गीता दीपक से कहती है कि इसकी तलाशी तो मैं यहां ले लूंगी, लेकिन शायद इसने फोन कमरे में छुपाया होगा। और फिर वो कमरे में जाती है और कमरे में उसका बिस्तर इधर उधर दो चार जगह ढूंढती है। उसके बाद डायरेक्ट वहीं जाती है जहां पर उसने मोबाइल रखा था और बैग खोलती है और मोबाइल हाथ से निकालती है और दीपक को पकड़ाती है। अब दीपक जब ये सब देखता है तो उसे ये नहीं पता चलता कि ये असल में उसकी पत्नी गीता की ही चाल है, जो कि ओमवीर को नौकरी से निकलवाना चाहती है और ओमवीर से बहुत जलन करती है। अब दीपक बिना कुछ सोचे समझे दो तीन हाथ ओमवीर को मार देता है। दीपक लगातार ओमवीर को थप्पड़ पे थप्पड़ मारे जाता है और ओमवीर हाथ जोड़कर यही कहता है कि साहब मैंने आपका मोबाइल नहीं चुराया है, मेरी कोई गलती नहीं है। लेकिन दीपक के ऊपर जैसे खून सवार था, वो जैसे पूरी तरीके से ओमवीर को चोर और दोषी मान चुका था। वो कहता है कि नालायक, मैंने तुम्हारे ऊपर यकीन करके तुम्हें चाय की दुकान से यहां तक नौकरी करने के लिए लेकर आया कि तुम पढ़ोगे और लिखोगे, लेकिन तुम भिखारी हो, अनाथ हो, कभी कुछ नहीं कर सकते हो और तुम आज ही मेरा घर छोड़कर भाग जाओ।
अब ओमवीर दीपक और दीपक की पत्नी के सामने हाथ जोड़कर विनती करने लगता है कि साहब मुझे माफ कर दीजिए, मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है, अब तो मुझे चाय की दुकान पर भी नौकरी नहीं मिलेगी, मुझे माफ कर दीजिए, मुझे नौकरी से मत निकालिए। लेकिन दीपक अपनी पत्नी के कहने पर, अपनी पत्नी से जब वो पूछता है तो उसकी पत्नी गीता कहती है कि नहीं, आज इसने चोरी पहली बार की है और ये लगातार करेगा। फिर वो इतनी मिन्नतें करता है, लेकिन दीपक और दीपक की पत्नी गीता मिलकर उसे बाहर का रास्ता दिखा देते हैं। अब वो बेचारा गरीब तन्हा लड़का धीरे धीरे पूरे बस्ती में कई लोगों के घर पर जाता है और नौकरी देने की गुहार लगाता है, लेकिन उसे उसकी मजबूरी को कोई नहीं समझता है। बहुत लोगों की दुकानों पर जाता है, बहुत लोगों से मिन्नतें करता है, लेकिन शायद उसे कोई नौकरी पर रखने के लिए तैयार नहीं होता है। दो तीन दिन वो लोगों से इधर उधर थोड़ा बहुत मांग कर जैसे तैसे खाना पीना खाता है और फुटपाथ पर ही सो जाता है। तीसरे दिन वो काफी दूर मोहल्ले से घूमते हुए दूसरे जिले में चला जाता है। जब दूसरे जिले में पहुंचता है तो उसी जिले में एक व्यक्ति होता है जो अपने छोटे भाई को लेकर हॉस्पिटल में एडमिट कराता है और अपने छोटे भाई के इलाज के लिए जब अपने भाई को भर्ती कराता है तो डॉक्टर उसके भाई को देखते हैं और कहते हैं कि भाई साहब, आपके छोटे भाई को चार पांच घंटे के अंदर एक यूनिट ब्लड की जरूरत है। अगर एक यूनिट खून पांच छह घंटे में आप नहीं ला पाते हैं तब आपका भाई जिंदा नहीं रहेगा, उसे कोई भी दुनिया की ताकत बचा नहीं सकती है। अब वो बेचारा आदमी वो भी कई जगह जाता है, कई लोगों से मिन्नतें करता है, धीरे धीरे चार घंटे बीत जाते हैं, उसे कहीं पर ब्लड नहीं मिलता है एक यूनिट। और फिर वो आदमी थक हार कर हॉस्पिटल की तरफ अपनी बाइक से आ ही रहा था कि अचानक देखता है कि एक लड़का जो कि ओमवीर होता है, ओमवीर पागलों की तरह पैदल ही जा रहा था। ओमवीर के पास वो रुकता है और पूछता है कि भाई आप कहाँ के रहने वाले हो? तो कहता है ओमवीर कि भाई मेरा तो कोई ठिकाना नहीं, मेरे आगे पीछे कोई नहीं है। तो कहता है वो व्यक्ति जिसका भाई हॉस्पिटल में एडमिट था कि भाई आप मेरी एक सहायता कर सकते हो? तो ओमवीर कहता है कि भाई मैं आपकी क्या सहायता कर सकता हूं, मैं खुद ही दूसरों से सहायता मांग रहा हूं। तो वो कहता है ओमवीर की अच्छा बताओ क्या सहायता चाहिए। तो वो व्यक्ति कहता है कि भाई मेरा छोटा भाई है, वो हॉस्पिटल में एडमिट है, चार घंटे बीत गए हैं, दो घंटे और बचे हैं, अगर उसको एक यूनिट खून नहीं मिला तो उसकी मृत्यु भी हो सकती है, डॉक्टर ने ऐसा बताया है। क्या आप एक यूनिट ब्लड दे सकते हो, एक यूनिट खून दे सकते हो? तो वो कहता है कि भाई बिल्कुल दे सकता हूं, अगर किसी के जान की बात है तो मैं अपनी जान भी दे सकता हूं भाई।
वो उसे अपनी बाइक पर बैठा लेता है। ओमवीर और वह व्यक्ति सीधा हॉस्पिटल पहुंचते हैं। अब वह व्यक्ति डॉक्टर के सामने जाता है और कहता है कि ये भाई साहब हैं, इनका एक यूनिट ब्लड ले लीजिए। अब ओमवीर अपना एक यूनिट ब्लड हंसी खुशी से उसे देता है और देने के बाद ओमवीर उस आदमी से विदा लेना चाहता है। तो आदमी कहता है भाई जब आप मुझे मिले थे तो बताया था आपने कि आपके आगे पीछे कोई नहीं है। तो ओमवीर कहता हाँ भाई। ओमवीर अपनी सारी आप बीती उसको सुनाता है। तो वो कहता है भाई तुम्हारे साथ तो बहुत गलत हुआ, लेकिन कोई बात नहीं, आज से तुम भी मेरे भाई हो, तुम मेरे साथ चलो। वो अपने भाई को और ओमवीर को लेकर अपने घर जाता है और ओमवीर से कहता है कि भाई हम बहुत बड़े तो आदमी नहीं हैं, खेती किसानी का काम करते हैं, आप दिन में खेती किसानी के साथ आप दिन में खेती किसानी के काम में मेरा थोड़ा बहुत हाथ बटा लेना, बाकी आप जितनी शिद्दत से जितनी मेहनत से पढ़ाई कर रहे हो और करना चाह रहे हो आप करो, मैं आपके पूरी तरीके से साथ हूं। आखिर आप भी तो मेरे भाई हो, आपने ही मेरे भाई को एक यूनिट खून देकर उसे बचाया। अब जिस भाई को उसने खून दिया था वो भाई और जिस और दूसरा भाई जो ओमवीर को हॉस्पिटल लेकर चला गया था, दोनों भाई ओमवीर से बहुत ज्यादा प्यार करने लगते हैं। उनके घर वाले भी ओमवीर से बहुत ज्यादा प्यार करने लगते हैं और ओमवीर तल्लीनता से मेहनत करके अपने लक्ष्य पर ध्यान केंद्रित करता है और पढ़ाई करने लगता है। और पढ़ाई करते करते वो फिर एक एग्जाम देता है यू पी एस सी का। प्रयास में वो सभी परीक्षाएं जो होती हैं यू पी एस सी की सबको अच्छी तरीके से क्लियर कर लेता है और फिर वो आई ए एस बन जाता है, कलेक्टर बन जाता है। और कलेक्टर बनने के बाद वो उसी जिले में जाता है जहां पर गीता और दीपक दोनों बैंक के अधिकारी रहते थे। अब ये दोनों अधिकारी कुछ बूढ़े हो चुके थे, रिटायर होने वाले थे। एक दिन वो अपनी कार से जा ही रहा होता है तो देखता है कि दीपक और गीता की कार खराब हो गई है और दीपक और गीता इधर से गुजरती हुई कलेक्टर साहब की कार को हाथ देते हैं। और जैसे ही कलेक्टर साहब की कार रुकती है, दीपक बदतमीजी से बोलता है। तब तक देखता है कि कार से एक वर्दीधारी बाहर निकल रहा है। सामने बैठा हुआ कलेक्टर साहब, डी एम साहब का जो गार्ड था पुलिस की वर्दी में दरोगा, वो दरोगा बाहर निकलता है। बाहर निकलने के बाद दीपक बोलता है कि पीछे कौन है, तो वो बोलता है दरोगा कि पीछे साहब बैठे हैं। बोलता है अरे कौन साहब बैठे हैं, वो निकल नहीं सकते, इतने बड़े साहब हैं। अचानक कुछ देर बाद ही ओमवीर का दरवाजा खुलता है। उसका जो गार्ड था, जो दरोगा, उसका अंगरक्षक था, जो जो सामने वाली सीट पर बैठा था वो पीछे जाकर डी एम साहब का यानी कि ओमवीर का पीछे से दरवाजा खोलता है और ओमवीर जैसे ही निकलता है, गीता और दीपक की निगाहें जैसे ही ओमवीर पर पड़ती हैं, वो लोग कहते हैं अरे तू भिखारी, तू डी एम, तू क्या बन गया, तू बहुत बड़ा अधिकारी बन गया। तो जैसे ही ये सब बातें शुरू होती हैं तो दीपक और गीता डी एम साहब से यानी कि जिला अधिकारी कलेक्टर साहब से बदतमीजी करते हैं। वैसे ही उनका जो अंगरक्षक दरोगा होता है डी एम साहब का यानी कि ओमवीर का, वो गीता और दीपक को एक एक तमाचा खींच कर मारता है और कहता है कि तुम्हें पता नहीं है ये इस जिले के नए डी एम हैं, इस जिले के नए आई ए एस हैं, इस जिले के नए कलेक्टर हैं। अब दीपक और गीता दोनों झेप जाते हैं। अब कलेक्टर साहब यानी ओमवीर कहता है कि सरकारी गाड़ी रोकने के जुर्म में और एक सरकारी अधिकारी से बदतमीजी करने के जुर्म में इन दोनों को जेल में डाल दो। और दीपक ओमवीर से बहुत मन्नतें करने लगते हैं। फिर ओमवीर उन दोनों को माफ कर देता है। ओमवीर दीपक और गीता को एक चीज समझाता है कि देखो ये समय है, कभी भी किसी का बदल सकता है। आज किसी का समय अगर गलत है तो ये जरूरी नहीं है कि उसका आने वाला समय गलत होगा। दोस्तों, जहां पर ओमवीर ने अपने पढ़ाई के दम पर अपनी गरीबी को दूर कर दिया था, कोसों नहीं करोड़ों किलोमीटर दूर कर दिया था, एक चिराग जो ऐसा जला कि पूरे परिवार को ना होते हुए भी उसने सब कुछ रोशन कर दिया। दोस्तों, तो ये थी आज की कहानी। उम्मीद है कहानी आपको पसंद जरूर आई होगी। अगर कहानी आपको पसंद आई हो, थोड़ी सी भी आपको दिल को छुआ हो कहानी ने और थोड़ी सी भी आपको प्रेरणा मिली हो, तो इस कहानी को शेयर जरूर कर देना। चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलता हूं ऐसी एक नई दिल को छू लेने वाली सामाजिक प्रेरणादायक पारिवारिक कहानी के साथ आपको जल्द ही। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।